हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका tips and knowledge चैनल पर। आज हम इस वीडियो में बनाने जा रहे हैं जी hair conditioner. जैसे कि मैंने वादा किया था, शैम्पू के बाद जी मैं आपके लिए बनाऊंगी hair conditioner, ताकि आप दोनों को एक साथ यूज़ कर पाएँ। और दोस्तों, ये एक ऐसा hair conditioner है जिससे कि मॉनसून में आपके बाल जो टूटते हैं वो अब आगे से कम टूटेंगे और बालों की growth भी होगी और हर बार लगाने से आपके बाल पिछली बार से ज़्यादा Shiny और Silky दिखेंगे। तो चलिए बनाते हैं नेचुरल चीज़ों से hair conditioner, जिसके लिए जी हम सबसे पहले लेंगे oats. दोस्तों, हमने इसमें oats का पाउडर लेना है। इसके लिए आप oats को मिक्सी में ग्राइंड करके इसका पाउडर बना लीजिए। और oats के साथ चाहिए जी हमें राइस, चावल का आटा। ज़्यादा आप चावल का आटा यूज़ कर लीजिए, नहीं तो आप चावल को मिक्सी में ग्राइंड भी कर सकते हैं। हमें oats का पाउडर और चावल का आटा दोनों ही चाहिए, दो दो चम्मच जी। और अब हम इसमें डालेंगे 200 ग्राम के तकरीबन दूध। दूध आप कोई भी ले लीजिए, कच्चा ले लीजिए जहाँ उबला हुआ ले लीजिए। इन दोनों में दूध में आप दो चम्मच oats का पाउडर और दो चम्मच राइस का पाउडर डाल दीजिए। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर हम इसे गैस पे चढ़ा के इसको अच्छे से पकाएंगे। इतना हमें इसको पकाना है कि जो इसका कोई पेस्ट गाढ़ा सा बन जाए। जब ये पेस्ट बन जाएगा, थोड़ा ठीक गाढ़ा हो जाएगा, तब हम इसे थोड़े समय के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा तब हम इसमें डालेंगे जी आधा चम्मच ग्लिसरीन और आधा चम्मच ही olive oil. और ये सब चीज़ों को हम एक लास्ट टाइम में मिक्स कर देंगे जी। मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद आप इसे किसी भी कंटेनर में डाल सकते हैं। लो जी, बड़ी आसानी से आपका chemical free hair conditioner बन गया, सिर्फ थोड़ी ही चीज़ों से जी। दोस्तों, ये एक ऐसा hair conditioner है जिसे आप डेली भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने कोई केमिकल तो ऐड किया ही नहीं जी। oats ऐड किए हैं जो कि खाने में भी जितने हेल्दी होते हैं उतने बालों के लिए, स्किन के लिए भी हेल्दी होते हैं जी। क्योंकि oats में विटामिन एन होता है जो कि आपके बालों के स्कैल्प को क्लियर रखेगा, जिससे कि मॉनसून में आपके बालों में कोई Dandruff नहीं होगा, किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम या पिंपल्स वगैरह रैशेस नहीं होंगे जी। और हमने जिसमें ऐड किया है राइस, जो कि विटामिन डी थ्री में रिच होता है, जिससे कि आपकी बालों की जड़ें स्ट्रॉन्ग हो जाएंगी, जिससे कि आपके बाल भी कम टूटेंगे और बालों की growth तो फिर बढ़ ही जाएगी जी। और साथ ही साथ ये आपके बालों को एक शाइन भी देता है। और दूध में और ग्लिसरीन में दोस्तों लैक्टिक एसिड और ग्लाइकोलिक एसिड होता है, जो कि आपके ड्राई और फ्रिजी बालों को एक मॉइस्चर देगा, जिससे कि आपके बाल शाइन दिखेंगे। और ग्लिसरीन के तो दोस्तों हज़ारों ही फ़ायदे होते हैं हमारे स्किन पर, जिसकी मैं अलग से वीडियो लेके आऊँगी आपके लिए कि आप ग्लिसरीन को किस किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो प्लीज़ इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जी तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ का जो रेड बेल का आइकन है उसे भी दबा दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लाऊं उसका आपको नोटिफिकेशन हर बार मिल सके और आप मेरी ये सभी DIY को एंजॉय कर पाएँ जी। अब लास्ट में हमारे पास बच गया है olive oil.
दोस्तों, मॉनसून हो या कोई और भी सीज़न हो, बहुत से लोगों के बाल दो मुँहे हो जाते हैं जिसको वो कटिंग करा देते हैं। कटिंग कराने की ज़रूरत नहीं होती। आप अपने बालों पे olive oil को यूज़ कीजिए, ये आपके दो मुँहे बालों को ठीक कर देता है, आपकी सूखी दो मुँहे बालों को सॉफ्ट बना देगा जी ये। तो जी ये सब फ़ायदे हैं हमारे हेयर कंडीशन के। सभी चीज़ें घर पे आपको नेचुरल मिल जाएंगी, आप इसे लगा के देखिए। और जब आप पहली बार इसे लगा के अपने बाल धोगे, आप देख पाओगे कि इस बार आपके बाल पिछली बार से कम टूटे हैं और स्लोली स्लोली आपके बाल भी अब बहुत कम और टूटने बंद हो जाएंगे और बालों की growth भी होगी। और हर बार जब भी आप इस कंडीशन को लगा के आप बाल धोगे, आपको लगेगा कि अब आपके बाल बहुत शाइन करते हैं। और इसके बाद तो आपको कोई भी हेयर सीरम या कोई भी और कंडीशन लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। धोने के बाद खुद ही आपके बाल इतने शाइन करेंगे और कंघी ऐसे फिसलेगी आपके बालों से। तो प्लीज़ दोस्तों, इस हेयर कंडीशन को ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कमेंट करके आपको जो मेरी वीडियो कैसी लगी, हेयर कंडीशन आपको कैसे लग रहा है जी। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो रेड बेल का आइकन है उसे भी दबा दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों, मॉनसून का मौसम है, हर कोई हर रोज़ तो अपने बालों पे शैम्पू और कंडीशन नहीं यूज़ कर सकता, तो आप ये केमिकल फ्री शैम्पू कंडीशन को ट्राई करवाइए, जिससे आपके दोस्त भी आपसे खुश होंगे कि वाह कितनी अच्छी DIY बताई है। और प्लीज़ मेरी हेल्प कीजिए मेरे चैनल को growth करने में। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ मैं अपनी किसी नई दूसरी DIY में, तब तक इस हेयर कंडीशन को ट्राई कीजिए। मिलते हैं जी फिर से, bye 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 bye.